सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश के एटा जनपद से उर्वशी बहन आती हैं, जिन्होंने प्रसारण के लिए सबसे पहले एक ये आदेश भेजा है। ये आदेश उत्तर प्रदेश में निदेशालय से जारी हुआ है और इस आदेश के मुताबिक आंगनबाड़ी बहनों, आपके ऊपर स्वास्थ्य विभाग का वही नया वाला काम आ चुका है। उसके तहत आप सब बहनों को तीन तीन फॉर्म लाभार्थियों के भरवाने का आदेश दिया गया है। आइए देखते हैं क्या लेटर में कहा गया है। तो उत्तर प्रदेश के निदेशालय से ये लेटर 26 जुलाई को कल जारी हुआ है और इस लेटर को जारी किया है अमर सिंह जी ने। तो अमर सिंह जी अपर निदेशक हैं वित्त विभाग में, जिन्होंने लेटर जारी किया। आइए देखते हैं इस लेटर में आगे क्या लिखा गया। ये लेटर समस्त जिला कार्यक्रम अधिकारियों को और समस्त प्रभारी जिला कार्यक्रम अधिकारियों को पूरे उत्तर प्रदेश में भेजा गया है। इसका जो विषय है उसमें लिखा गया कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, जिसको आप PMMVY के नाम से भी जानते हैं, इस योजना के अंतर्गत जनपद में पोर्टल पर मैप किए गए जो आंगनबाड़ी केंद्र हैं उनसे प्रति केंद्र तीन लाभार्थियों के फॉर्म भरवाए जाने के संबंध में आदेश आया है। तो देखिएगा यहाँ पर जो पोर्टल बना है उस पर कुछ मैप किए गए हैं आंगनबाड़ी सेंटर। जो आंगनबाड़ी सेंटर मैप किए गए हैं उन सेंटरों को ही आदेश दिया गया है कि वहाँ पर तीन तीन आंगनबाड़ी जो जो है जो हमारी आंगनबाड़ी बहनें हैं वो तीन तीन लाभार्थियों के इस योजना के फॉर्म भराएं। यानी प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के जो लाभार्थी हैं उनके फॉर्म आंगनबाड़ी बहनें भरें और हर एक आंगनबाड़ी सेंटर से तीन तीन फॉर्म कम से कम भरे जाने हैं। आइए और आगे देखते हैं। जैसा कि आप अवगत हैं कि उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना को महिला कल्याण तथा बाल विकास पुष्टाहार विभाग के द्वारा संचालित किए जाने का निर्णय लिया गया है। तत्क्रम में अधिशासी निदेशक सिप्सा लखनऊ, सचिव चिकित्सा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण उत्तर प्रदेश शासन के पत्र संख्या एक साथ ही 29 मार्च 2024 के द्वारा उक्त योजना स्वास्थ्य विभाग से महिला कल्याण तथा बाल विकास पुष्टाहार विभाग को हस्तांतरित की गई है। उल्लेखनीय है कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना एक महत्वपूर्ण योजना है। पोर्टल पर पंजीकृत किए गए लाभार्थी की संख्या देखने के लिए P M M V Y dot W C D dot G O V dot in ये जो पोर्टल है इस पर लॉगिन करके नियमानुसार अपनी P M M V Y D N O login I D से लॉगिन करें।
तो ये आंगनबाड़ी बहनों को लॉगिन नहीं करना है, अधिकारियों को करना है। डैशबोर्ड में रिपोर्ट जो है यहाँ पर आपको जो है डीपीओ लोग अपना वहाँ से चेक कर पाएंगे और प्रोजेक्ट, ब्लॉक, सेंटर वो सब अपना चूज कर लेंगे, उसके बाद चीज़ों को ओपन कर लेंगे। उक्त प्रक्रिया को अपनाते हुए आप अपने जनपद में पोर्टल पर पंजीकृत लाभार्थी की संख्या देखना सुनिश्चित करें। साथ ही आपको निर्देश किया जाता है कि मैप किए गए प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र से तीन लाभार्थी के प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना से संबंधित फॉर्म अविलंब भरवाना सुनिश्चित करें। उक्त कार्य की समीक्षा माह के अंत में की जाएगी एवं किसी भी जनपद से प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र के द्वारा तीन लाभार्थियों के फॉर्म नहीं भरवाए गए उनके विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी। यानी ये भी कहा गया है जो आंगनबाड़ी सेंटर लिंक किए गए हैं पोर्टल पर, उन आंगनबाड़ी सेंटरों की आंगनबाड़ी ने अगर तीन लाभार्थियों के फॉर्म नहीं भरे तो उन आंगनबाड़ी के ऊपर कठोर कार्रवाई कर दी जाएगी। तो ये भी एक आदेश आया है। तो आंगनबाड़ी बहनों को ये काम तो करना ही पड़ जाएगा। स्वास्थ्य विभाग का काम आंगनबाड़ी को उठा करके सौंप दिया गया और आंगनबाड़ी बहनों को बोला गया कि तीन तीन कम से कम लाभार्थियों के फॉर्म पोर्टल पर फीड करो, यानी भरो प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना के। इस बारे में और भी कई बहनों ने जानकारी को प्रसारण के लिए भेजा था, लेकिन सबसे पहले इन बहन ने भेजा था तो इनका दिखा दिया गया है। बाकी सभी बहनों को भी धन्यवाद। सुरेखा देवी हैं, उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले से आती हैं। बात करें अगर हम थोड़ा जानकारी पल्स पोलियो अभियान के बारे में, तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं डब्ल्यू एच ओ की तरफ से एक ये आंकड़ा जारी है जो कि wild polio virus weekly update है 24 जुलाई 2024 का अभी, जिसमें 2024 में 18 बच्चे जो है यहाँ पर पैरालाइज्ड हुए हैं पोलियो के कारण। और ये बच्चे, ये जो केस हैं वो अपने भारत देश में नहीं है, ये पाकिस्तान में है 9 केस और अफगानिस्तान में भी है 9 केस अभी 2024 के जो हालात हैं। 2023 का जो आंकड़ा था उसमें 12 बच्चे पैरालाइज थे, यानी पोलियो उनको था, पाकिस्तान के 6 थे, अफगानिस्तान के 6 थे। तो आंकड़े दोनों जगह, चाहे पाकिस्तान हो चाहे अफगानिस्तान हो, दोनों जगह बराबर पोलियो मामलों में पहले भी था और इस बार भी देखने को मिला है, यानी केस धीरे धीरे वहां पर भी ये बढ़े हैं। अब ऐसे में आ, कहना चाहेंगे उत्तर प्रदेश में या फिर अपने भारत देश में ऐसा कहीं पर भी कोई सीन नहीं है। अच्छी बात है, आ, बाकी केस ना आए, इसीलिए पल्स पोलियो जैसे अभियान को गवर्नमेंट जो भी आती हैं वो कंटिन्यू करती हैं, यानी जारी रखती हैं, ना कि उसको जो है रोक दे रही हैं, क्योंकि लंबे समय से केस आने बंद हो गए, फिर भी पल्स पोलियो अभियान चलता है। तो ये चीज़ें हैं। ये आंगनबाड़ी बहनों का एक बहुत बड़ा यहाँ पर इसमें इस अभियान को सफल बनाने में भूमिका रही, लेकिन फिर भी हमारी सरकारें इस ओर ध्यान नहीं दे रही। 1975 में बाल विकास विभाग की स्थापना हुई, तब से आंगनबाड़ी बहनें जो है यहाँ पर अपना काम बखूबी निभा रही हैं और कई काम आते हैं सरकार के जिनको अपनी मेहनत से बहनें आगे बढ़ाती हैं। इधर संजय मिश्रा जी हैं, शाहजहांपुर से आते हैं, उन्होंने अपने वहाँ से एक आर्टिकल भेजा है। आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ में तीन अधिवक्ता कानूनी सलाहकार मनोनीत किए गए हैं। ये तिलहर का एक मामला है जो वहाँ पर प्रकाशित हुआ है शाहजहांपुर जनपद में ही, जहाँ पर बताया गया शाहजहांपुर के अधिवक्ता संजय मिश्रा एडवोकेट सहित तीन अधिवक्ताओं को महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ प्रदेश के प्रांतीय अध्यक्ष गिरीश चंद्र जो पांडे हैं, उन्होंने महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश की शाहजहांपुर इकाई में कानूनी सलाहकार मनोनीत किया है। महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश लखनऊ के प्रदेश अध्यक्ष गिरीश कुमार पांडे या गिरीश चंद्र पांडे, जिनके द्वारा महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश की शाहजहांपुर इकाई के गठन के लिए जारी पत्र के अनुसार धर्मवीर भारती जी एडवोकेट शाहजहांपुर और ओम जो है ओम जय मृत्युंजय मिश्रा जी एडवोकेट जो कि बरेली से हैं और संजय मिश्रा जी एडवोकेट, इनको 2024 की शाहजहांपुर जिला कार्यकारिणी में कानूनी सलाहकार के पद पर मनोनीत किया गया है। बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। अपनी जिम्मेदारी पूर्वक सारे कामों का आप जो है निर्वहन करें। संजय मिश्रा जी हैं शाहजहांपुर से, जिन्होंने ही प्रसारण के लिए भी भेजा है। इधर बात करें जो है महज 21 पंचायतों में बनने शुरू हुए आंगनबाड़ी केंद्र। ये मामला उत्तर प्रदेश के रायबरेली जनपद का है, जहां पर आप कुछ आंकड़ों को देख रहे हैं कि 21 पंचायतों में बनने शुरू हुए आंगनबाड़ी केंद्र, यानी देखते हैं आगे क्या-क्या आंकड़े इसमें निकल करके आते हैं। बीते वित्तीय वर्ष में एक सौ छियासी आंगनबाड़ी केंद्रों का निर्माण होना था, लेकिन अभी तक महज 21 की शुरुआत हो पाई, जबकि बाल विकास पुष्टाहार विभाग की ओर से मिलने वाली 2 लाख रुपए की धनराशि इन ग्राम पंचायतों को पहले ही दी जा चुकी है। पैसा मिलने के बाद भी मनरेगा समेत अन्य मदों से पैसा नहीं मिला, जिसके चलते यह निर्माण कार्य अधर में लटक गए। सरकार ने साफ कहा है कि आंगनबाड़ी केंद्र में पढ़ने वाले नौनिहालों को भवन दिया जाएगा। इसके लिए जहां भी आंगनबाड़ी केंद्र हैं वे सब विभाग के भवनों में संचालित किए जाएं। इसके लिए ग्राम पंचायतों को ही निर्माण एजेंसी बना, यानी निर्माण कर लो या निर्माण एजेंसी कह लो, कुछ भी कह लो, आ, उनको ही यानी बना दिया गया। इसके चलते विभाग 2 लाख रुपया देता है। शेष धन मनरेगा और ग्राम पंचायत की निधि से ली जाती है। जनपद में पिछले वित्तीय वर्ष में एक सौ छियासी आंगनबाड़ी केंद्रों का निर्माण होना था। इसके लिए प्रस्ताव भी पास किए, विभाग ने पैसे भी जारी कर दिए, लेकिन निर्माण महज 21 में ही शुरू हुआ। प्रभारी जिला कार्यक्रम अधिकारी सीडीपीओ विनय सिंह ने बताया कि सभी जगहों पर काम शुरू कराने का प्रयास किया जा रहा है। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से जिले के अधिकारी प्रयासों को आगे बढ़ा रहे हैं। अब आप समझ सकते हो।
कि यहाँ पर ग्राम पंचायतों में किस तरह से काम हो रहे हैं। बीते वित्तीय वर्ष में एक सौ छियासी आंगनबाड़ी केंद्रों का निर्माण होना था, जिनमें से मात्र 21 में शुरुआत हो पाई है। अब आप अंदाजा लगा सकते हो कि जिले के अधिकारी भी इन मामलों में कितना सजग हैं और कितना आगे कामों को बढ़वा रहे हैं। ये उनकी भी कुछ व्यक्तिगत जिम्मेदारी है, विभाग की कार्य दायित्वों की यानी जिम्मेदारी है कि वो भी तो अपने स्तर से इन मामलों में कुछ हस्तक्षेप करें, ध्यान दें कहाँ पर पैसा किसके लिए जारी हुआ, प्रथम फेज में किसको मिलता है, प्रधानों को अगर मिला है तो वो काम क्यों आगे नहीं बढ़ा रहे, क्या रीज़न है, बहुत सारी चीज़ें। क्योंकि इसके पहले की जो जैसे ज़मीन विवादित ना हो वो सब कहाँ भूमि मिलनी है, वो चीज़ों का चयन तो पहले ही हो जाता, यानी पूर्व में हो जाता, तभी तो इनके लिए ये मनोन जो है ये चयनित किए जाते हैं उन ग्राम पंचायतों में सेंटर बनाने के लिए। तो कहीं ना कहीं जिले के बड़े आला अधिकारी भी इन मामलों में अपनी उदासीनता को दिखाते हैं, जिसके चलते आप देखते हो साल दर साल बीतते हैं, हर एक जनपद में ऐसे ही मामले दिखते हैं आपको। आप पुराने वित्तीय वर्षों की आंगनबाड़ी सेंटरों का रिकॉर्ड उठा लो, उसमें भी तमाम सेंटर अधूरे ही मिलेंगे, जिनमें कहीं बीच से कोई किसी ने छोड़ दिया, किसी ने छोड़ दिया, ऐसे मिलेंगे। तो ये कहीं ना कहीं लापरवाहियों के नतीजे हैं। ये विभागीय अधिकारियों का इन मामलों में ध्यान कम देना भी इन चीज़ों को दर्शाता है। और दूसरा, शासन में एक और बड़ी कमी है कि अधिकारियों की भी कमी है, यानी 75 जिले हैं उत्तर प्रदेश में, लेकिन 75 डीपीओ नहीं मिलेंगे, यानी हर जनपद के लिए खुद का एक डीपीओ नहीं है। अब आप सोचो कई जनपदों में तो एक एक डीपीओ दो दो जनपद संभाले बैठे हैं, बेचारे प्रभार पर लिए हैं, दो दो जगह का बोझ संभाले हैं। अब आप अंदाजा लगा लो, एक जिला चलाना मुश्किल होता है, दो दो जिले वो संभाल रहे हैं। तो ऐसे में कहीं ना कहीं मामलों में लापरवाही कह लो, उदासीनता कह लो, इन चीजों के कारण भी ये हैं कि शासन से इन पदों पर भर्तियों का ना होना, विभाग को अधिकारी ना मिलना। और ये केवल डीपीओ स्तर पर ही नहीं है, सीडीपीओ स्तर पर भी सेम मामले हैं। तमाम जो है सीडीपीओ जो है प्रभारी बना दिए जाते हैं हर जगह के, और ये सीडीपीओ तक ही सीमित नहीं है, सुपरवाइजर वाले पद पर भी यही हाल है। एक एक सुपरवाइजर कई कई जगह का भार लिए हैं, क्योंकि उनके ऊपर भी ऐसे ही जिम्मेदारी दे रखी विभाग ने, क्योंकि सुपरवाइजरों की ढंग से तैनातियां नहीं हो रही। परीक्षा कराई गई थी लेकिन उसका रिजल्ट ही जारी नहीं किया गया। बहनें इस संबंधित भी धरना प्रदर्शन अपना कर रही हैं। तो ये उदासीनता विभाग की भी है, शासन की भी है कि भर्तियों को ना देना, पदों को खाली छोड़ देना, जो रह गए कर्मचारी उन्हीं के कंधों पर बाकी लोगों का भार डाल करके अपना उल्लू सीधा करना, ये चीजें हैं। अन्यथा अगर गुणवत्ता चाहिए किसी काम को लेकर तो शासन में इन पदों को भरा जाना अति आवश्यक है। पद भरे जाएंगे तो हर कोई अपना अपना काम अपने अपने क्षेत्र का बखूबी कर पाएगा, गुणवत्ता भी निकल के आएगी। लेकिन यहाँ पर शासन मानो जैसे लगता हो उनको कि पैसा भी तो देना नहीं पड़ रहा है, पैसा भी तो बच रहा है, खाली पद है तो पैसा बच रहा है, इस वजह से शायद कहीं ना कहीं वो इन मामलों में लेट लतीफ़ी करते हैं। अन्यथा फिर आप अंदाजा लगा लो 2017 में उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी का प्रमोशन शुरू हुआ था, 2023 या 24 में अंत तक अभी जो है ये सब चीज़ें क्लियर हो पाई हैं। इतने इतने साल आखिर कैसे लग जाते हैं? अब सोचिए पिछले साल या उसके पहले सुपरवाइजर का भर्ती हुआ था या फिर उसके बाद यानी पेपर हुआ था, परीक्षा हो गया, अभी तक साल से ऊपर हो गया टाइम और रिजल्ट नहीं वो दे पाए। आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि कितना इन मामलों में लापरवाही बरती जाती है। और यह लापरवाही कहीं ऐसा तो नहीं है सरकार की किसी किसी ना किसी स्तर की नीतियों में इन चीज़ों का हिस्सा है। इधर बात करें यहाँ पर महाराजगंज जिले से सुशीला यादव जी हैं, इन्होंने कहा मेरे मोबाइल पर मानदेय वाला मैसेज नहीं आता। तो देखो नहीं आता तो आप बैंक से जानकारी कर सकती हैं, हो सकता है बैंक में आपका जो मोबाइल नंबर ना लगा हो, या हो सकता है आपका एक मोबाइल नंबर आपने बैंक कई जो है अकाउंटों में लगाया हो। कई का मतलब क्या, आपके जितने भी हो मातृ समिति का ये वो जितने भी खाते हो उनमें, प्लस आपके परिवार में जैसे बेटे या बेटियां हों, ठीक, तो उनके भी किसी न किसी जो है उसमें भी वही सेम नंबर लगा हो, या आपके हस्बैंड के अकाउंट में सेम नंबर लगा हो, या उनका ही नंबर हो जो आप में भी लगा हो। यानी मेरे कहने का तात्पर्य एक मोबाइल नंबर अगर एक से ज़्यादा अकाउंटों में लगा है तो ऐसे में जो मोबाइल पर मैसेज वाली सुविधाएं हैं वो नहीं शायद मिल पाती हैं, ऐसा कहीं ना कहीं मेरा मानना है, क्योंकि इन चीज़ों को मैं फेस कर चुका हूं इस वजह से। तो आप बैंक में पता कर सकती हैं। बाकी इन्होंने लिखा कि बैंक वाले पूछो तो बताते नहीं हैं, तो भाई बताएंगे, आप मैनेजर से बात करो, आप आ, हो सकता है छोटे मोटे कर्मचारियों से या उनसे बात करती हो जिनके ऊपर ज़्यादा बोझ हो, ज़्यादा भीड़ हो, उस टाइम पर करती हो। आप एक दो बार जाएंगी, कहेंगी आराम से, तो चीज़ें होंगी। अब बैंक कौन है वो भी आप समझ सकती हैं, सब जगह एक जैसे लोग भी नहीं होते। हमारे यहाँ अगर इंडियन बैंक का हाल बताएं तो बहुत एक नंबर का वो लोग काम करते हैं, बहुत ही अच्छा करते हैं, कोई दिक्कतें लोगों को ज़्यादा आती ही नहीं है यहाँ पर। खैर हर जगह एक जैसा नहीं है, और किसी किसी की अगर आ, वो एसबीआई मिल गई तो फिर काम हो गया, उनका तो लंच ही ख़त्म नहीं होता। इस पर तो कई मीमें बनती रहती हैं। खैर आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, धन्यवाद।